नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी sahaykadhyapकों के aaklanpariksha की तैयारी को ले। तो आप सभी का aaklanpariksha बहुत जल्द होने वाला है, इसलिए आप सभी तैयारी में जरूर जुड़ लग जाएंगे और जो तैयारी नहीं कर रहे हैं वो भी धीरे धीरे जुड़ने का प्रयास कीजिए, क्योंकि नहीं जुड़ने से यहाँ पर पास होते होते भी आदमी फेल कर जाता है। इसलिए इससे आप इसको छोटे एवज में नहीं लेंगे। ये जो aaklanpariksha है इससे आपको वेतनमान भी मिल सकता है। ये आप दिमाग में नहीं रखेंगे कि ये तो आकलन है, सिर्फ दस परसेंट के लिए हम दे रहे हैं। सरकार का कब दिमाग घूमेगा कोई गारंटी नहीं है। जितने पास रहेंगे उन सभी को वेतनमान दे देंगे और जो पास नहीं रहेंगे उनको वेतनमान नहीं मिलेगा। तो आप जुड़ करके पढ़िए। चलिए दोस्तों, अब एक बात बता दें, यदि आप झारखंड में sahaykadhyapk aaklanpariksha की तैयारी में महसूस कर रहे हैं कि हम नहीं पास कर पाएंगे, महसूस कर रहे हैं कि हम कमज़ोर हैं, महसूस कर रहे हैं कि क्या पढ़ें क्या नहीं पढ़ें, कहाँ जुड़ें, किससे जुड़े, कैसे तैयारी करें जिससे हंड्रेड परसेंट हम पास करें, क्या पढ़ लें, तो ऐसे दिमाग में बहुत सी बातें सभी की चल रही है। तो सभी की जब ऐसी बातें चल रही है तो उन सभी का एक ही इलाज है कि आप अपने टेक्स्ट बुक को पढ़िए, कहीं जुड़िए या न जुड़िए, अपने टेक्स्ट बुक को पढ़ लीजिए, आप पास कर जाइएगा, क्योंकि सफलता इतनी आसान चीज़ नहीं होती, कुछ ना कुछ करना पड़ता है। अब रही बात कि आप अपने टेक्स्ट बुक से संबंधित आधारित प्रश्न को नहीं ढूंढ पा रहे, नहीं पढ़ पा रहे, आपके पास समय नहीं है क्योंकि पारिवारिक हो गए हैं, तो आपके लिए हम यहाँ पर हमारा यूट्यूब टीम काम कर रहा है और सिर्फ और सिर्फ sahaykadhyapk aaklanpariksha पर ही हमारा टीम काम कर रहा है। तो आप सभी को बहुत ही सफिशिएंट मटेरियल, एनसीईआरटी सारे टेक्स्ट बुक का नोट्स, पीडीएफ मटेरियल और उसी, उसी स्तर का प्रैक्टिस सेट, मॉडल सेट सारा तैयार किया जा रहा है और आपको यहाँ पर दिया जाता है और आप उसे जुड़ करके तैयारी, चाहे आप कहीं भी रहें, कहीं भी कुछ, कुछ करें, शाम को भी आपको समय मिलता है तो आपके व्हाट्सएप पर सारा चीज़ डाला हुआ रहेगा, वहाँ से जा करके आप एक बार पढ़ लीजिए, तैयारी कर लीजिए और उसके बाद देखिए आपका जो है एक सौ एक परसेंट पास होने का गारंटी आपको बनता है। तो आपको जितना नोट्स मटेरियल दिया जाए, जितना वीडियो दिया जा रहा है, बस वीडियो को देख लीजिए, नोट्स को पढ़ लीजिए और दिक्कत है तो बात कर लीजिए nine six three one zero five four two two six पर, यहाँ आपको सारी समस्या का समाधान मिलता रहेगा। तो वीडियो देखने के बाद इस फ़ोन नंबर पर जरूर कॉल करेंगे। तो चलिए चलते।
तो आज हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं आपको class 6 का एक्सरसाइज 5 भूगोल का पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल टॉपिक को लेकर के हम आए हुए हैं। तो यदि आप 1 टू 5 में हैं तो ये पर्यावरण अध्ययन से आपका बिलोंग करता है। यदि आप 6 टू 8 में हैं तो आपको भूगोल के अंतर्गत ये टॉपिक पढ़ना है। तो इस टॉपिक में वैसे ही सारे प्रश्नों को हम कवर अप किए हुए हैं जो अब तक सारे एग्जाम में आते हैं। तो एकदम अंतिम तक जुड़ल रहिएगा, बनल रहिएगा। तो इस टॉपिक से आपको 2 से 3 नंबर पक्के आएंगे, तो 2 या 3 नंबर आपको लेने हैं। तो आप वीडियो के अंत तक जुड़े हुए रहिएगा, जिसमें सारे प्रश्नों को देखेंगे और साथ में आपको ट्रिकी भी इसमें बताने वाले हैं। तो चलिए चलते हैं प्रश्न की और। तो सबसे पहला प्रश्न है कि विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन है? प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, आर्कटिक महासागर या अंटार्कटिक महासागर। कौन है आपका विश्व का सबसे बड़ा महासागर? तो देखिए यहाँ पर महासागरों की जब बात आती है तो आपको इसमें जानकारी होना चाहिए। तो सबसे बड़ा और सबसे गहरा सारी चीज़ों की जो विशेषता है वो आपका प्रशांत महासागर में देखने को मिलता है, ठीक है। तो देखिए ये जो आपका प्रश्न है ना, विश्व का सबसे बड़ा महासागर, ये आपका 1001 बार एग्जाम में पूछा गया है। मैंने एम वी वी आई एकदम समझिए कि आपका एम वी वी आई है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको सिक्स टू एट भूगोल के अंतर्गत कर लीजिए या नहीं तो पर्यावरण अध्ययन वन टू फाइव के अंतर्गत कर लीजिए। तो सारे ऐसे प्रश्न जो एकदम एम वी वी आई है उसी को हम लेकर के आए हुए हैं और ये सारे आपका टेक्स्ट बुक का है, आप जा करके देख लीजिएगा, उसमें आपको नहीं मिलेगा तो हमें बताइएगा, ठीक है। चलिए, विश्व का सबसे गहरा महासागर कौन है? ये भी 1001 से कम बार नहीं आया हुआ, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। प्रशांत महासागर है, हिंद महासागर है, अटलांटिक महासागर है या आर्कटिक महासागर है। तो सबसे यहाँ पर जो ज़्यादा बात आती है वो प्रशांत महासागर की बात आती है, क्योंकि सबसे बड़ा सबसे गहरा इसी का नाम याद रखिएगा, बड़ा और गहरा दोनों चल जाएगा एकदम, ठीक ना, प्रशांत महासागर में ही चल जाएगा। अब देखिए किस महासागर की आकृति वृत्ताकार है, ये प्रश्न आपको 101 बार पूछा गया, ज़्यादा बार नहीं आया है, लेकिन यह प्रश्न भी आपका एग्जाम में आया हुआ है कि किस महासागर की आकृति वृत्ताकार है, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर या आर्कटिक महासागर। तो आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर नाम किसका जाने जा रहा है, तो प्रशांत महासागर का ही नाम आ रहा है, तो इसका राइट आंसर प्रशांत महासागर बी है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, विश्व का सबसे गहरा भाग मेरियाना गर्त किस महासागर में स्थित है? तो विश्व का सबसे गहरा भाग जो मेरियाना गर्त है वो किस महासागर में स्थित है? तो वो आपका यहाँ पर अटलांटिक है कि आर्कटिक है कि हिंद महासागर है कि प्रशांत महासागर है। देखिए विश्व का जो सबसे गहरा भाग मेरियाना गर्त है ना, वो आपका प्रशांत महासागर में ही स्थित है जी। तो प्रशांत महासागर से एक न एक प्रश्न आपका निकल के एकदम 101% गारंटी है कि एक प्रश्न जो है महासागर से आपका रहेगा ही रहेगा, ठीक है। तो चलिए देख लीजिएगा सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न। विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महासागर कौन है? दूसरा बड़ा महासागर कौन है? प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर या आर्कटिक महासागर, कौन है विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महासागर? तो उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महासागर जो है वो आपका अटलांटिक महासागर के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अंध महासागर किस महासागर को का नाम है? अंध महासागर किस महासागर का नाम है? प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर या अंटार्कटिक महासागर, किनका नाम है अंध महासागर? तो अंध महासागर जो है आपको अटलांटिक महासागर का ही नाम दूसरा इसको दिया गया है ना। आगे देखिएगा, पानी का संकरा भाग जो दो बड़ी जल राशि समुद्र या महासागर को एक साथ जोड़ते हैं उन्हें कौन सी संधि कहते हैं? पठार संधि, वन संधि, जल संधि या धारा संधि। एक बात आप लोग देखिए समझ लीजिए, पानी का संकरा भाग जो दो बड़ी अस्थि को, जो पानी का दो अस्थि को, एक मान लीजिए इधर इधर जो है आपका समुद्र, इधर जो है और इसको अगर कोई जोड़ रहा है तो ये जल के द्वारा जुड़ रहा है। किसके द्वारा जुड़ रहा है? जल के द्वारा। तो इसको हम लोग कह लेंगे जल संधि, ठीक है।
यदि वन के द्वारा जुड़ता है, एक दूसरे वन, जैसे इधर भी वन होता है, इधर भी वन होता है और एक दूसरे से ये जुड़ता तो इसको वन संधि कहते हैं, ठीक है। अब देखिए नीचे क्या है आगे, तो नीचे है आपका वन संधि पठार। यदि दो पठार आपस में एक दूसरे से जुड़ता है यहाँ पर, तो इसको हम लोग पठार संधि कहते हैं, ठीक ना। तो यहाँ पर पानी का संकरा भाग एक दूसरे जुड़ रहा है, इसलिए इसको हम लोग क्या कहेंगे, जल संधि कहेंगे, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, महासागर की संख्या कितनी है? महासागरों की संख्या कितनी है, एक, तीन या पाँच? तो देखिए महासागर या महाद्वीप जो है वो आपका पाँच है, ठीक है। महासागर कितने हैं आपके, पाँच है। अब देखिए यहाँ पर देखिएगा, महासागर का नाम याद रखने का आपको हम ट्रिक दे दिए। कभी कभी पूछता है कि इसमें कौन महासागर है, बहुत लोग नहीं बता पाते हैं। तो देखिए याद रखिए क्या, आंटी आकर कही, कोई आंटी है आपको आकर कही, प्रशांत और अटल हिंदुस्तानी है। प्रशांत और अटल कहाँ है, हिंदुस्तानी है। इसी पर आप जो है महासागर का नाम एकदम अच्छा तरह से याद कर लीजिएगा, ठीक है। आंटी का मतलब है देखिए अंटार्कटिक महासागर, आंटी है ना तो अंटार्कटिक महासागर, आकर है तो आर्कटिक महासागर, ठीक है। प्रशांत है तो प्रशांत महासागर, अटल है तो अटलांटिक महासागर, और हिंद है तो हिंद महासागर, ठीक है। क्या हुआ तो एक, दो, तीन, चार और ये एक हो गया हिंद महासागर, पाँच। तो इस तरह से पाँच है। कितने हैं आपके, पाँच है ना, पाँच है। तो चलिए आगे देखिएगा आप, यहाँ पर विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन है? विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन है आपको बताना है, ठीक है। एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका या ऑस्ट्रेलिया। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन है? तो विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन है? एशिया महाद्वीप। एक हजार एक बार आने वाला ये प्रश्न है, बहुत ही एम वी वी आई प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप, ठीक है। इसको आप लोग जरूर कवर अप कर लीजिएगा, देख लीजिएगा भूगोल के अंतर्गत ना। एशिया महादेश से होकर कौन सी रेखा गुजरती है? एशिया महादेश से होकर कौन सी रेखा गुजरती है? कर्क रेखा, मकर रेखा, विषुवत रेखा या सभी? तो देखिए एशिया महादेश से होकर के केवल जो है आपका कर्क रेखा गुजरती है, सभी नहीं गुजरते हैं, कर्क रेखा गुजरती है, ठीक है। देखिए एशिया और यूरोप से मिलकर निर्माण होता है। देखिए ये प्रश्न जो है आप देखिएगा जेटेट 2013 और 16 दोनों में आया हुआ है कि एशिया और यूरोप, क्योंकि एशिया और यूरोप से मिलकर किसका निर्माण होता है? यूराल का, यूरोपिया का, यूरेशिया का या यूसेला का। तो देखिए एशिया और यूरोप जब आपस में मिलेगा ना तो यहाँ पर निर्माण हो जाएगा यूरेशिया का। किसका हो जाएगा? यूरेशिया का निर्माण होता है। इसलिए याद रखिएगा एशिया और यूरोप मिलकर किसका बनाते हैं। देखिए जो नोट्स परचेज करते हैं उनके लिए यहाँ पर नोट्स का दिया हुआ है। तो देखिए दोस्तों अभी तक आप लोग जो नहीं जुड़े हैं इस तरह के सारे नोट्स, वीडियो, ट्रिकी और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके जैक की तरफ से एकदम आने वाला है नहीं जुड़े हैं तो वो सभी जुड़ जाइएगा, क्योंकि यहाँ बिना जुड़े जो है आपको अच्छा मार्क्स नहीं आ पाएगा। तो इस सारे नोट्स और पीडीएफ को एक बार आप जरूर परचेज कर लीजिएगा। वो सिर्फ और सिर्फ चार सौ निन्यानवे में आपको यहाँ पर जुड़े रहना है, बने रहना है, जो आपको मिल जाएगा सारा नोट्स, पीडीएफ, वीडियो सारा व्हाट्सएप पर मिलते रहेगा। और वहाँ से आप तैयारी कीजिएगा तो एक सौ एक परसेंट आपको पास होने का गारंटी, ठीक है। एशिया को यूरोप से अलग करता है कौन सी पर्वत अलग करती है? भी प्रश्न एक हज़ार एक बार आया कि एशिया को यूरोप से कौन सी पर्वत अलग करती है जिससे वो अलग हो जाता है।
आल्प्स पर्वत, हिमालय पर्वत, यूराल पर्वत या माउंट एवरेस्ट, ठीक है। तो एशिया को जो यूरोप से अलग करती है वो है आपका यूराल पर्वत जो है एशिया को यूरोप से अलग करती है, ठीक है। अगला, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन है? ठीक है, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन है? एशिया, अफ्रीका, यूरोप या उत्तरी अमेरिका। तो देखिए इसका दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप जो है वो आपका अफ्रीका। अभी हम देखिए इसके नीचे जो है हम आपको इसका ट्रिक बता देंगे कि पहला महाद्वीप कौन है, दूसरा कौन है, तीसरा कौन है, चौथा। आपको बेहिचक जो है आप महाद्वीप का नाम एकदम याद कर लीजिएगा। अभी सारा ट्रिक हम नीचे देंगे तो आप वीडियो के अंत तक सिर्फ जुड़े हुए रहिएगा ना, तो आपको सारा चीज़ देखिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के साथ साथ इसी में आपको जितना ट्रिक वाला भी होता है वो भी हम आपको देते चलते हैं, तो वो भी आपको अभी नीचे मिल जाएगा और सारा जो है फिर आपको एकदम याद हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अगला देखिएगा, किस महाद्वीप से होकर कर्क रेखा, मकर रेखा, विषुवत रेखा तीनों गुजरती है, ठीक है। किस महाद्वीप से होकर कर्क रेखा, मकर रेखा, विषुवत रेखा तीनों गुजरती है। आपको बता दे रहे हैं कि किस महाद्वीप से होकर कौन सी रेखा गुजरती है, इसका एक वीडियो हम आपको अलग से देंगे जिसमें आप क्लियर हो पाइएगा किस महाद्वीप से होकर कौन सी रेखा गुजरती है, उसका नोट्स भी दे देंगे। लेकिन इसमें अभी आपको हम नहीं दिए हैं, वो अलग से आपको वीडियो हम बना करके दे देंगे और आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका हो जाएगा यहाँ पर क्या होगा, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी अमेरिका या अफ्रीका। तो देखिए इसका राइट आंसर जो आपका यहाँ पर अफ्रीका ही है, ठीक है। अफ्रीका महाद्वीप से होकर के तीनों रेखा आपको गुजरती है। विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान है कौन है? लेह रेगिस्तान, लद्दाख रेगिस्तान, सहारा रेगिस्तान या सभी। तो विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान जो है वो आपका सहारा रेगिस्तान है, ठीक है। बहुत ही बड़ा रेगिस्तान है, सबसे बड़ा सहारा रेगिस्तान है। सहारा रेगिस्तान किस प्रकार का रेगिस्तान है? ठीक है, रेगिस्तान दो प्रकार का होता है, ठंडा रेगिस्तान होता है, गर्म रेगिस्तान होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो सहारा रेगिस्तान है वो किस प्रकार का रेगिस्तान है? ठंडा है, गर्म है, नम है, आर्द्र है, किस प्रकार का है आपको बताना है। तो देखिए सहारा रेगिस्तान जो है वो किस प्रकार का है? तो गर्म रेगिस्तान है। कैसा रेगिस्तान है? एकदम गर्म रेगिस्तान। याद रखिए ये 501 बार प्रश्न पूछा गया है कि सहारा किस प्रकार का रेगिस्तान है, ठीक है। चलिए अगला देखिए, सहारा रेगिस्तान किस महाद्वीप में स्थित है आपको बताना। सहारा रेगिस्तान जो है किस महाद्वीप में स्थित है आपको बताना, एशिया, अफ्रीका, यूरोप या ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। तो सहारा रेगिस्तान जो है आपका अफ्रीका महाद्वीप में ही स्थित है ना। अफ्रीका महाद्वीप से बहुत से प्रश्न आते हैं, सारे अफ्रीका महाद्वीप से ही है। विश्व की सबसे लंबी नदी का नाम बताइए। चलिए ये प्रश्न तो 1001 बार कह लीजिए आ गया है। विश्व की सबसे लंबी नदी गोमती नदी, मिशी नदी, लूनी नदी या नील नदी, ठीक है, कौन सी है? तो विश्व की सबसे लंबी नदी जो है वो आपकी नील नदी है, ठीक है, ये नील नदी है ना। आ, नील नदी किस महादेश में बहती है? नील नदी किस महादेश में बहती है? तो नील नदी एशिया है, अफ्रीका है, यूरोप है या उत्तरी अमेरिका है। तो नील नदी जो है आपका अफ्रीका महाद्वीप में ही बहती है। अफ्रीका महाद्वीप को याद रखिएगा, अफ्रीका महाद्वीप से एक प्रश्न आपका आता है। अगला है, उत्तरी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका देखिए उत्तरी अमेरिका जो है वो दक्षिण अमेरिका से एक संकरे स्थल से जुड़ी है जिसको कहते हैं। तो उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका जो है एक संकरे स्थल से जुड़े हुए रहते हैं, जिसको हम लोग यहाँ पर कहते हैं पनामा जल संधि। ठीक है, क्या कहते हैं यहाँ पर? पनामा जल संधि कहते हैं ना, पनामा जल संधि कहते हैं, यही इसका राइट आंसर है। ठीक है, अब देखिएगा यहाँ आगे अगला है, यहाँ पर आगे प्रश्न है। देखिए यहाँ पर क्या है, एक दूसरे स्थल से, सॉरी स्थल से जुड़े हुए, क्या है? स्थल। देखिए स्थल, स्थल तो उसको स्थल संधि कहेंगे ना, पनामा स्थल संधि। ये जल संधि गलत हो रहा था, पनामा स्थल संधि आप कहेंगे, क्योंकि अभी हम ध्यान नहीं दिए, स्थल से जुड़ा हुआ है तो स्थल संधि होता है। ठीक है, जल से जुड़ा हुआ है तो जल संधि होता है। विश्व का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन है? विश्व का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन है? ठीक है, देखिए अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका या एशिया। तो तीसरा जो है आपका वो यहाँ पर उत्तरी अमेरिका का स्थान आ जाएगा। ठीक है, विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है, विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन है आपको बताना है? एंडीज, आल्प्स, यूराल या हिमालय। देखिए विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला जो है वो आपकी एंडीज ही है, एंडीज पर्वत श्रृंखला है। ठीक है, चलिए एंडीज पर्वत श्रृंखला किस महाद्वीप में स्थित है? तो सबसे बड़ा है और किस महाद्वीप में है? तो ये आपको बताना है कि किस महाद्वीप में है, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका या यूरोप। तो इसका राइट आंसर है आपका दक्षिणी अमेरिका में है। आगे प्रश्न है, सबसे बड़ी नदी द्रोणी का निर्माण करती है, कौन करती है? अमेजन नदी करती है, नील नदी करती है, लूनी नदी या कोई नहीं। तो विश्व की सबसे बड़ी नदी द्रोणी का जो निर्माण है वो आपका यहाँ पर अमेजन नदी करती है। कौन करती है? अमेजन नदी। अमेजन नदी किस महाद्वीप में बहती है? उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, यूरोप या ऑस्ट्रेलिया। अमेजन नदी किस महाद्वीप में बहती है? ठीक है, तो ये जो है अमेजन नदी वो आपका दक्षिणी अमेरिका जो है उस महाद्वीप में बहती है। आगे है, किस महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप कहा जाता है? एशिया, अंटार्कटिक महासागर, अटलांटिक महासागर या प्रशांत महासागर। तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर है श्वेत महाद्वीप के नाम से किसको जाना जाता है? तो अंटार्कटिक महासागर को जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पर बर्फ पड़ता है और यहाँ पर जीवन की जो है कल्पना संभव नहीं हो पाती, इसलिए उसको क्या कहते हैं? तो सफ़ेद आपको कहते हैं, श्वेत महाद्वीप कहते हैं। ठीक है, अगला सबसे छोटा महाद्वीप का नाम बताइए। सबसे छोटा महाद्वीप महादेश जो है एशिया, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका या यूरोप। तो इसका राइट आंसर होता है ऑस्ट्रेलिया। सबसे छोटा महाद्वीप क्या है? ऑस्ट्रेलिया है। ठीक है, आगे देखिए, द्वीपीय महाद्वीप के नाम से किस महादेश को जाना जाता है? तो ऑस्ट्रेलिया है, अफ्रीका है, यूरोप है या उत्तरी अमेरिका है। तो ऑस्ट्रेलिया को हम लोग द्वीपीय महाद्वीप के नाम से जानते हैं। ठीक है, क्योंकि ये क्या है, चारों तरफ से जल से घिरा हुआ क्षेत्र है और बीच में एक टापू जैसा स्थान है, इसलिए द्वीपीय महाद्वीप के नाम से इसको हम लोग जानते हैं। किसको? ऑस्ट्रेलिया को जानते हैं। ठीक है, किसको जानते हैं? ऑस्ट्रेलिया को। ठीक है, बहुत बड़ा है वो प्रश्न है ये।
वह चारों तरफ से महासागर से घिरा हुआ है, इसलिए इसको द्वीपीय। देखिए जो चारों तरफ से महासागर से घिरा हुआ है तो उसको द्वीपीय महाद्वीप कहते हैं, ठीक है। और तीन तरफ से घिरा हुआ है तो उसको प्रायद्वीप कहते हैं, एकदम याद रखिएगा। देखिए प्रश्न एक हज़ार एक बार आ गया है कि चारों तरफ से जल से घिरे हुए क्षेत्र को क्या कहते हैं, तो चारों तरफ से जल से घिरे हुए क्षेत्र को हम लोग द्वीप कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? द्वीप कहते हैं। ये बहुत बार प्रश्न आया हुआ है ना। आगे देखिएगा, तीन तरफ से जल से घिरे हुए क्षेत्र को क्या कहते हैं, ये भी प्रश्न पाँच हज़ार एक बार आ गया है। आजकल तो बहुत ज़्यादा ये पूछा जा रहा है, ठीक ना। तो तीन तरफ से जल से घिरे हुए क्षेत्र को हम लोग क्या कहते हैं? प्रायद्वीप है। हमारा भारत भी जो है एक प्रायद्वीपीय है, ठीक है, क्योंकि ये भी तीन तरफ से जल से घिरा हुआ है, एक तरफ स्थल से है। पृथ्वी के लगभग कितने प्रतिशत भाग पर जल है आपको बताना है। Seventy eight percent, seventy one percent, seventy five percent या एट्टी परसेंट। तो देखिए इसका राइट आंसर है सेवेंटी वन परसेंट भाग पर जो है हमारा जल है। जल का कितना भाग शुद्ध जल है जो पीने का काम आता है? दो दशमलव सात, तीन दशमलव दो, एक दशमलव चार, तीन दशमलव पाँच। तो देखिए दो दशमलव पाँच से लेकर दो दशमलव आठ के बीच में अगर कोई ऑप्शन आता है तो आपको उसी ऑप्शन को मारना है, ठीक है। यहाँ पर दो दशमलव सात आ रहा है, दो दशमलव सात को आप ले सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर आपको महासागर का नाम याद रखना था तो आपको एक ट्रिक याद रखिएगा, सिया ना, सिया ने फ्री में, फ्री में नासा आंटी का रूप लिया, नासा आंटी का रूप लिया। तो देखिए सिया मतलब हो गया एशिया, सबसे बड़ा एशिया हो गया। फ्री, फ्री मतलब हो गया अफ्रीका, ये दूसरा स्थान पर हो गया। और फिर नासा, नासा में एन एस से नॉर्थ अमेरिका और एस एस से दक्षिण अमेरिका, रूप लिया, रूप से हो गया यूरोप और लिया से हो गया ऑस्ट्रेलिया। तो इस तरह से याद रखिएगा, सबसे बड़ा, फिर दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। इसका नोट्स आपको हम दे दिए हैं, वो नोट्स को देख लीजिएगा। तो दोस्तों इस तरह से यहाँ पर आपको जो है हम सारे चीज़ों को कवर अप करेंगे आपको चार सौ निन्यानवे रुपये में, इसलिए आप जुड़ जाइएगा और सारे नोट्स पीडीएफ आप लेते जाइएगा और वहाँ से जब पढ़िएगा तो एक सौ एक प्रतिशत सफलता आपकी निश्चित है। वीडियो के अंत तक जुड़े रहें, इसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।